देवासमी भाजपानेता और कॉर्णाइजर गौरव जेन के खिलाफ दर्ज हुए मुकदमे में नया मोड आ गया है पेरित महिला ने इन दोनों पर जूटा प्रेक्टन दर्ज कराने का आरोप लगाया है और नियाय की मांग की है महिला ने बताया कि भाजपानेता ने शादी का वादा कर उसके साथ बार-बार शारेरिक संबन बनाए जब वह प्रेगनेंट हो गई तो उसे दोखा दिया महिला का दावा है कि धनबल और राजपनेरिक संबन्धों का उप्योपकर उसके खिलाफ जूटा मुकद्मा दर्ज कराया गया है मेरे खिलाफ एक हनी ट्रेप मामले में एफ़ाइर की गई है गोरव जेन भूमिया के थूप वो जूटी एफ़ाइर है जो मेरे उपर गलत आरूप लगाया है क्या सत्यता है इस चीज की सत्यता यह है कि वो ढ़ाई साल पहले उन्होंने मुझे शादी का प्रॉमिस किया शादी करेंगे ऐसा वादा करके मेरे कॉंटेक्ट में आए और मेरे साथ फीजिकली सारी चीज मेरा मैं प्रेग्नेंट पहले भी हुई तो मुझे गोलियां खिला दी कि ये गोली खा ले फिर मैं शादी कर लूगा फिर दूसरी बार भी ऐसा किया और अभी मैं प्रेग्नेंट हूँ उनका बेबी है इतने मद्ट की उन्ध एक मन्ध से उपर एक देड़ मने तो कुछ क्या आपको क्या लगता है क्या गलत हुआ आपके सब्सक्राइए? मेरे साथ यह गलत हुआ कि मुझे धूखे में रख気 कि शादि करूगा, शादि करूगा करके मेरा शोषन रहे और अब लास्ट में भी मुझे यह बोला है जने लिए में ममी और मामा आजीय धर को गय और मुझे घर भी बुलाया गूला कर ममी से तेरी बात करा दू पर इन लोगों ने मुझे भाइन बी डराया क में बच्चा गिरा देज फिर शादी कराएंगे यांकि इस वस्क्राली मैंने मना करके में आ गई उसके बाद ने अगले दिन मतलब जिस तिन ये रिप्लाय देने वाले थे शादी का उस दिन मेरे खिलाब इन्होंने एफाई आर करती जूटी एफाई आरे कोई मेरा कोई इनसे ऐसा लेना देना नहीं है जा आप केसे संपर्दमाय थे इनसे इनकी कॉलोनी नवरत हरिटेज और रुद्राक्ष गॉलोनी का काम करती थी में प्लाड बेचती थी इनके उसकी मार्केटिंग थी मेरे पास बस इसी यही व्यापारिक संबंध था और मैं तो अकेले ही थी तो इन्होंने मुझे शादी के लिए प्रपोस किया कि शादी करूंगा और पूरी सब्सक्राइब करने में असानी रहेगी और फिर बाद में घर बुला के बोलते हैं कि बच्चा कि राद दे ऐसा वेसा इस तरह अच्छा कोई घर में मम्मी थी और इनके कोई सिस्टर थी जब यह बात सब्सक्राइब यह यह लोग मेरा फोर्स करके वीडियो भी बना रहे सब्सक्राइब करते हैं कि महां कहां मिले लगाता आप लोग जो आप फिजिकल हुए थे उस बीच कहां कहां मुलाका तो है अमर मोहीनी हमेशा अमर मोहीनी एक होटल है उज्जें डोड पर वहां यह बुलाते थे आखरी बाद कब मुलाका थोई थी आपकी लास्ट बार आ अब आप मिलते थे होटल में उसमें क्या रूम नंबर हो आगा दोसो नो नंबर हम अच्छा पूरह में साधी हो चुकी है उसे क्या डिवोच वाया अपको डिवोच भी मेरा इनों नहीं करवाया क्या करके कि तू उसको तलाग दे उसकी भी मेरे पास रिकॉर्डिंग मैसे पर मेरे पास कोई उप्शन नहीं है मेरी कोई सुन्वाई नहीं हो रही है और मतलब यह नहीं हुआ तो यह समझी है कि कि आज का ये मेरा इंटर्व्यू रास्टी ही होगा मैं यहां आप लोगों से हेल्प मांगने लिए आपके जो बेट में बच्चा है वह किसका ये गुवराव जेन भूमिया का बेच्चे उन्हीं का है क्या मांतों डियेने टेस्ट भी अगर करवाना चाहे तो हां बिल्कुल डियेने टेस्ट आप कुछ अच्छे लोगों के समग से सामने इसा करवा है कि ये कोई भी छेड़खानी ना कर सके क्योंकि ये पैसों की पावर से बहुत सारी चीजे इसने जूटी एफ आईया पैसे घिला कर दी मतलब कुछ भी सत्तिता निये किसी चीज में सारे जूटी चीजे प्रेश करके पैसों की ताकत पे इसने मेरे उपर इता बड़ा जूटा केस लगाया है तो ये मेरे मेरे बच्चे का डियेने भी मतलब चेंज करवा दे ऐसा कुछ नहीं हो इसलिए मैं अच्छे लोगों का सब्सक्राइब आपको इस फुरे प्रकट में ड़ाया गय किसी के दो आपको नहीं नहीं कोई दवाव निये मुझे मैं इस जूटी एफ आई आर से ही वारिशान हूं कि इतना गर्भा आरों कि अधिकारी उसे चर्चा करे जाके किसी से मिले कहीं आए दिन दिया नहीं पर इसने सब चीजे में ने जहाँ जिनोंने मुझे जो मैं टी करेंगे आप में इस पर काईमी चाहती हूं कि यह मतलब इसको मतलब इसको गलत इसने किया मेरे साथ और जूटा इल्जाम लगाए है इसको इसकी सजा मिले है आपने कितने साल तेब आपने इनके रिलेशन में हूँ मैं इनकी रूदराक्ष कॉलोनी नावरत्न से संपर्क में आई थी मैं